नमस्कार स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल हेल टिप्स में तो चलिए दोस्तों वाइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास और हम किस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं जी है दोस्तों हम आपके लिए ही वीडियो बनाते हैं और आपके जानकारी के लिए ही ये वीडियो सुते हैं तो प्लीस जेनल को सस्क्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करना ना खूलें अब हम सिर्फ पानी को साधारन समझते हैं, हमें ऐसा लगता है, हम जब चाहें, जैसा चाहें, जितनी मातरा में चाहें, पानी पी सकते हैं, लेकिन हमारा ऐसा सोचना बिल्कुल गलत है। सही समय और पाने को किस तरह पीने से क्या-क्या फाइदा और क्या-क्या नुकसान होते हैं आज हम आपको बताते हैं इस बारे में जनकारी ना हो तो जितनी अच्छी से अच्छी चीज का ले उसका सही फाइदा शरीर को मिल ही नहीं पाता है और जिसकी वज़े से भविश्य म होना स्किन अलर्जी दाग खाच खुजली चहरे पर पिंपल और दाग धब्बे का होना स्किन का बहुत जादा ओईली या ड्राइ होना खाया प्याश शरीर को ना लगना जोड़ों में दर्ध होना शरीर की अंचाही जगह उपर चर्बी का जमा होना चक्कर आना वजन घटा हुशरी क्यूं है और इसका हमारे शरीर में क्या काम होता है एक दिन में कम से कम और जगांजा जासकता है अगर शरीर में पानी की तरह होंना चाहिए ठंडा गरम या फिर और पाने किस तरह से वजन बढ़ाने और घटाने में मदद करता है शुरू करते हैं आकिर हमारे लिए पाने इतना जरूरी क्यों है दोस्तो हमारे शरीर में 60 से 70 प्रतीशेद पानी होता है हमारे द्वारा पिये गए पानी का इस्तेमाल हमारे इंटरनन ओर्गन जैसे की किट लिवर, फेफडे, पाचन, तंत्र, लगभग शरीर के सभी इस्तों को काम करने और सबसे जदा हमारे शरीर की कोशिकाओं को जिन्दा रखने के लिए होता है अब सवाल ये उठता है कि जादा से जादा कितना पानी पीया जा सकता है और अगर आपके शरीर में पानी की कमी हो गोई तो उसे किस तरह से पता लगाया जा सकता है दोस्तों शरीर में पानी की कमी होते ही पिशाप का रंग पीला पढ़ जाता है पाचन शक्ती कमजोर होने लगती है चेहरे की स्किन धीरे दीरे रूखी बेजान और डीली पढ़ने लगती है और शुरू में ही पानी प इतना पानी पीना चाहिए और पानी किस तरह का होना चाहिए गरम थंड़ा या नॉर्मल दूस्तों इसके लिए हमें ये जानना होगा पानी में क्या क्या होता है और क्रिया आखड़ी और लगबग हमारे शरीर के सभी अंग को ठीक तरह से काम करते रहने में हमारी मदद करता है इसलिए हमारे लिए पानी इतना जरूरी होता है कि चाहे खाए बिना कोई व्यक्ति लंबे समय तक रह ले लेकिन पानी के बिना कुछ दिन भी जीवित रहपाना स साइस व्यक्ति के सेहत जो भार रहता है उस जगा का मौसम जहां पर रहता है उसकी फिजिकल एक्टिविटी इस पर निर्भर करता है समाने व्यक्ति को दिन भर में धाय से तीन लिटर पानी जरूर पी लेना चाहिए एवरेसाइस के गिलास से 12 गिलास होते हैं और गर्मी क मौसम में क्योंकि ज्यादा पसीना निकलता है तो पानी की मात्रा बढ़ाई जा सकती है जो लोग एक्सिसाइस करते हैं उन्हें भी आम लोगों के मुकाबले ज्यादा पानी पीना चाहिए क्योंकि उनके शरीर में पानी की खपच ज्यादा मात्रा में होती है जहन में सवा कोडियम के लगतार कमवने के चांसे बढ़ जाते हैं लेकिन ऐसा पहुत कम होता है कि अक्सालों इतना भी पानी नहीं पी पादे जितना की पानी पीने की लैमिट होती है। ऐसा नुकसान तब होता है जब कोई व्यक्ती 4-5 लिटर पानी पी ले एक भार में कितने किलास पानी पीने चाहिए और किस तरह से पीना चाहिए लोगों को लगता है पानी को जैसा चाहिए जब चाहिए पिया जा सकता है लेकिन ऐसा सोचना बिल्कुल भी सही नहीं है क्योंकि एक ही तरह के पानी को अलग-लग तरह से पीने से अलग-लग तरह के असर होते हैं इसलिए पानी हमेशा बैट कर और धीरे-धीरे पीना चाहिए जैसे पानी को मुँ में रखा और 4 पार सेकिंड तक इदर उदर घुमाया और फिर निगले ऐसा करने से मुँ की लार जो की अलकलाहिन होती है पेट में जाकर पेट के ऐसीडिटी को शान्त करती है जिससे की पाचन शक्ति को बढ़ाने में मदत मिलती है जबकि खड़े होकर जल्दी-जल्दी पानी पीने से हमारे किड्णी उससे ठीक तरह से फिल्टर नहीं कर पाती और मुँ से हटाकर बोटल से पानी पीने से पानी के साथ-साथ भहूत सारी गयस भी हमारे पेट में प से फिल्टर नहीं कर पाती है और पानी हमारे शरीर में इस्तिमाल हुए बिना ही अमारे शरीर से पिशाप के द्वारा बहार निकल जाता है अब आते हैं पानी गरम टंड़ा या नॉर्मल होना चाहिए क्या करना चाहिए दोस्तों जब हम कोई भी बहुत जादा ठंड़ी ची जी वेस्ट हो जाती है और इसलिए इस पानी को शरीर को भी इस्तेमाल करने के लिए काफी इंतिजार करना पड़ता है जब तक कि पानी पेट में गरम नहीं हो जाता और ठंड़ा पानी हमारे द्वारा खाते पदार्थों को बहुत ज़्यादा सक्त भी बना देता है जिसस शरीर में जाकर काम करना शुरू कर देता है इससे पाचन शक्ती बढ़ती है और पेट भी खुल कर साफ हो जाता है पानी कप कप पीना चाहिए और कप कप नहीं पीना चाहिए दोस्तों यह ऐसी बात है जाल से लोग गलती कर देते हैं और बीमारियों के शिकार हो जाते है पानी कब पीना चाहिए, यह जानने से ज़्यादा जरूरी है कि पानी कब नहीं पीना चाहिए, इससे पहले हम यह जान लेते हैं कि पानी हमें कब कब नहीं पीना चाहिए, और फिर जानेंगे कि पानी कब पीना चाहिए, खाना खाने के बाद, वैसे तो खाना खाने के बाद पाइब बात पतला बना देता है और हमारे पेट में पाचक रस भी नहीं निकाल पाता है जिससे पाचन क्रिया बहुत धीमी पड़ जाती है इसलिए खाना खाने से पहले हो या बाद में 45 मिनिट का अंतर जरूर देना चाहिए और रात में सोने से पहले अचानक नीन खुलने पर पानी पीकर सोएं दिन के समय पानी हमारे लिए जितना फाइदे मंद होता है उसके ठीक उल्टा रात में जादा पानी पीने से नुकसान भी हो सकता है सोते वक्त हमारा शरीर एक्टिव नहीं रहता है जिससे पानी हमारे शरीर में इस्तेमाल हुए बिना ही किड्नी में फिल्टर होने के लिए पहुंच जाता है जाए हमारी किट्नी को बहुत जादा नुकसान पहुचाता है और बार बार टॉलेर जाने की जुरूहत भी पढ़ सकती है जिससे की दोबारा निंद आने में बहुत मुश्किलों का सामना करना पढ़ सकता है दिन में जादा से जाद में इस्तेमाल हुए बिना ही पेशाब के माद्याम से भार निकल जाता है और जल्दी पेशाब आने की समस्या भी शुरू हो सकती है इसलिए जब आपको लगे कि आपका पेशाब पीला नहीं है बिल्कुल साफ है तो इसका मतला फिलाल आपकी बॉड़ी को पानी की आवश्य सہता नहीं है mines करने के बाद 15-20 मिनिट का गया पावश रखे पानी पीने के लिए ताकि हमारी किट्नी को रेस्य करने का मौका मिल सके जल्दजु पानी पिने से बार बार पेशाब आना पड़ता है और पेशाब को रोकने की समस्सर शुरू हो सकती है फल खाने के बाद अ इससे पाचन क्रिया धीमी पड़ सकती हैं और कुछ लोगों को जुखाम भी हो सकता है साथ इसाथ बहुत ज़्यादा गरम चीज़े जैसे चाए कॉफी सूप जैसे चीज़े पीने के बाद आप पानी तुरंत आप ना पिए क्योंकि इन चीजों को पीने के बाद तुरंत प कुछ भी खाने या पीने से अपने पेट के सफाई जरूर करनी चाहिए इसके लिए पानी से भेतर कुछ भी नहीं है सुबहा खाली पेट पानी पीने से रात में पेट में बनने वाले जहरीले पदार्थों की काफी अतक सफाई हो जाती है लेकिन जो लोग सुबहा पानी यह बिना ही कुछ भी खाते पीते हैं विल्कुल ऐसा ही हो जाता है कि जूटी प्लेट को साफ किये बिना आपने खाना खा लिया हूं इसलिए एक से दो गलास पानी खाली पेट जरूर पीना चाहिए नासा करने से 45 अधालिस मिनट या एक घंटा पहले जरूर आपको पानी प पानी पीने के बीच में लगबग एक घंटे का अंतराल जरूर रखें पानी पीने का खार इस ख्याल रखें कि दिन में धाई से तीन लेटर पानी आप अवश्य पी सकें यह बहुत जरूरी है अगर दूप से ओकर आते हैं या रनिंग एकसेस करते हैं उस समय ग्लास भर के प अपरेचर हाई रहता है इसलिए उस समय हमें जादा पानी पीने से हमारे शरीर को फाइदी की बजाए नुकसान हो सकता है और एकसेसाइजर वेड टेस्टिंग में प्रॉब्लम हो सकती है इसलिए एकसेस के दुरान एक चुथाई गिलास पानी पीने से दो तिन खुटी प इस तरह हमारा वैसे पाचन भी अच्छा रहता है आज की वीडियो में बस इतना ही लोटिंग एक नए वीडियो के साथ